नमस्कार, CineMahaul में आपका स्वागत है। मैं अजय ब्रह्मात्मज। आज डॉक्टर जी का रिव्यू। DoctorG AnubhuyiKashyap निर्देशित फिल्म है और इसका निर्माण जंगली फिल्म्स ने किया है। बात आगे करूं इसके पहले मैं चाहूंगा कि आप CineMahaul को सब्सक्राइब कर लें और अगर मेरे वीडियो पसंद आते हैं तो बाय मी कॉफी लिंक पर जाकर मेरे लिए कॉफी भी खरीदें। प्रिय अनुभूति, मैं यह एक पत्रनुमा टिप्पणी कर रहा हूं। शायद तुम्हें याद हो, तकरीबन आठ नौ साल पहले अनुराग कश्यप के ऑफिस में तुमसे मुलाकात हुई थी और उस समय अपनी बातचीत से, बातचीत में अपने हस्तक्षेप से तुमने यह जाहिर कर दिया था कि तुम एक स्वतंत्र सोच की लड़की हो और निश्चित रूप से अवसर मिले तो कुछ न कुछ कर पाओगी, और यह तुमने कर दिखाया। डॉक्टर जी एक बेहद खूबसूरत फिल्म है, जरूरी फिल्म है और यह फिल्म तुम्हारी पहचान बनेगी। मुझे खुशी है कि तुम पर अपने भाइयों के निर्देशन शैली का स्पष्ट असर नहीं है और यह एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात है, क्योंकि अमूमन जब भी एक परिवार से कई सदस्य फिल्मों में आते हैं तो वे कहीं न कहीं एक दूसरे के प्रभाव को लेकर चलते हैं। तुमने बिल्कुल अलग रास्ता चुना है और यह जो फिल्म बनाई है डॉक्टर जी, हालांकि यह कॉमेडी फिल्म की तरह लगती है, फिल्म के ट्रेलर से, इसके प्रचार से ऐसा लग रहा था कि एक कॉमिकल फिल्म है जिसमें आयुष्मान खुराना की पॉपुलैरिटी का सहारा लिया गया है, लेकिन जब हम फिल्म देखते हैं तो यह फिल्म शुरू कहीं और से होती है और फिर जैसे जैसे आगे बढ़ती है यह नए आयाम जोड़ती जाती है, नए चरित्रों को उद्घाटित करती है और फिर हम पूरी एक नई दुनिया में घुस जाते हैं। निश्चित रूप से इस फिल्म में नारी दृष्टि बहुत ही महत्वपूर्ण है और तुमने जिस तरीके से किरदारों को चुना है, उनका निरूपण किया है और उन्हें विस्तार दिया है, वह अनुभूति ही कर सकती थी। इस फिल्म के साथ पुरुषों के पूर्वाग्रह टूटते हैं, क्योंकि उदय गुप्ता पूर्वाग्रहों से ग्रस्त एक ऐसा सामान्य भारतीय युवक है, भोपाल में रहने वाला एक मझोले शहर का नायक, जिसे अंदाजा ही नहीं है, अपनी आदतों में वह समझ ही नहीं पाता है कि वह किस तरीके से मेल सोवनिज्म का शिकार है। धीरे धीरे उसके जीवन में आई लड़कियाँ, औरतें, यहाँ तक कि उसकी माँ। डॉक्टर जी ना तो कोई प्रेम कहानी है और ना ही कोई कॉमिकल फ़िल्म है। डॉक्टर जी बहुत ही खास, ज़रूरी, प्रासंगिक और कमेंट करती हुई फ़िल्म है। साथ ही यह समाज के दोरंगेपन, समाज की विसंगतियों, समाज में औरतों के प्रति पुरुषों के दृष्टिकोण और औरतों के पुरुषों के प्रति दृष्टिकोण को भी ज़ाहिर करती है। यह फ़िल्म एक ऐसे विषय को लेकर चलती है जिसके बारे में अमूमन कम लोग जानते हैं। आम जीवन में स्त्री रोग विशेषज्ञ डॉक्टर पुरुष नहीं दिखते हैं, थोड़े कम हैं। और यहाँ फ़िल्म के नायक उदय गुप्ता की यही समस्या है कि वह ऑर्थोपेडिक पढ़ना चाहता है, लेकिन उसे गायकोनोलॉजी मिलती है। खत्म होता है और वह एक बेहतर इंसान के तौर पर सामने आता है। फ़िल्म में उदय की दोस्त बनी फातिमा एक महत्वपूर्ण किरदार में है और ऐसे किरदार हिंदी फ़िल्मों में अब आ रहे हैं, यह भी खुशी की बात है। जैसा कि मैंने पहले कहा कि यह कोई प्रेम कहानी नहीं है, अनुभूति तुमने बहुत ही अच्छा इन दोनों का निरूपण किया, जिस तरीके से इस संबंध को दिखाया है, वह संबंध हिंदी फ़िल्मों में बहुत कम आया है। इसके लिए भी मैं तुम्हें बधाई देता हूँ। मैं चाहूँगा कि तुम्हारी अगली फ़िल्म इससे बड़ी हो और हाँ इतने सारे बोझ एक साथ न उठाओ तो बेहतर है। इस फ़िल्म में कई सारी बातें हैं, कई सारे कैरेक्टर हैं, जैसे काव्या का किरदार, वह अपने आप में एक पूरी फ़िल्म है। इस फ़िल्म में आनुषंगिक तरीके से वह आती है, लेकिन बहुत बड़ा संदेश दे जाती है। हालाँकि वह अभी एडल्ट भी नहीं हुई है वह लड़की। फ़िल्म में माँ का किरदार, जिसे शिवा चड्ढा ने प्ले किया है, वह भी महत्वपूर्ण एक नए एंगल को सामने लाता है। यह फ़िल्म आयुष्मान खुराना की मौलिक प्रतिभा उनके स्वाभाविक अभिनय से खर कर सामने आई है और वे ऐसी फ़िल्मों में माहिर हैं। तो आयुष्मान, आपको भी बधाई कि आपने इस फ़िल्म को समर्थन दिया और ऐसी भूमिका निभाने के लिए तैयार हुए। हालाँकि वे ऐसी फ़िल्में करते रहे हैं, पहले भी करते रहे हैं और यह फ़िल्म विकी डोनर से यहाँ तक आकर के एक चक्र भी पूरा करती है आयुष्मान खुराना के कैरियर में। मुझे लगता है कि यह फ़िल्म सभी को देखनी चाहिए। हाँ, इसकी कमियों पर भी बात की जानी चाहिए। फ़िल्म की संरचना में, फ़िल्म की पटकथा में है। मैं फिर से बधाई देता हूँ अनुभूति, आप भविष्य में और बेहतरीन फ़िल्में लेके आए जिसमें नारी दृष्टिकोण और स्पष्ट मुखर होकर सामने आए। आज मैं समझ सकता हूँ कि आपके माता पिता को भी कितनी खुशी हो रही होगी। शुक्रिया, मेहरबानी, धन्यवाद। देखते रहें CineMahaul.